हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन्फोसिस लिमिटेड के शेयर के बारे में। अगर आप देखेंगे तो इन्फोसिस का जो रिजल्ट आया था पिछली बार, पिछले क्वार्टर में स्पेशली, वो आपको ठीक-ठाक देखने को मिला था। उसके बाद इस शेयर में आपको थोड़ी बहुत तेजी भी देखने को मिली थी, वैसे थोड़ी बहुत नहीं, ठीक-ठाक सी तेजी ही थी। लेकिन अगर फिलहाल की बात करें हम, तो फिलहाल अब इसके जो क्यू टू के नंबर हैं उसकी अब कुछ अपडेट्स आना स्टार्ट हो गई हैं। आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि आखिरकार किस तरीके की अपडेट जो है, अ, सेकंड क्वार्टर के लिए देखने को मिल रही है, इनका क्या फ़र्क आपको इस पर्टिकुलर काउंटर पर पड़ता हुआ दिखाई देगा, उन सब के बारे में हम बात करेंगे कम्प्लीटली। एंड शेयर ने पिछले कुछ समय में रिटर्न भी अच्छे दिए हैं, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। तो आगे की स्थिति रिटर्न वाइज भी क्या हो सकती है उसके बारे में भी चर्चा होगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें तो उन्नीस सौ तैंतालीस रुपये पर आपको ये काउंटर जो है पिछले ट्रेडिंग सेशन में बंद होता हुआ दिखाई दिया था। बात अगर उतार चढ़ाव की भी करी जाए तो हल्की फुल्की गिरावट के साथ ये काउंटर जो है क्लोज होता हुआ नजर आया था। हालांकि ये गिरावट कोई बहुत ज़्यादा तो नहीं थी, ये तो आप क्लियरली देख, आ, देख ही पा रहे हैं। लेकिन जैसा कि मैं बोल रहा हूँ कि पिछले कुछ समय में यहाँ पर सिचुएशन थोड़ी सी बदली है, चीज़ें जो हैं ठीक होती हुई आपको ज़रूर देखने को मिली हैं। एक महीने के रिटर्न है लगभग साढ़े छः परसेंट के, छः महीने में ओवरऑल रिटर्न साढ़े सत्रह परसेंट के आपको नज़र आ रहे हैं। लेकिन अगर आप इसी छः महीने में जो इसने लोएस्ट लेवल बनाया था वहाँ से अगर आप देखोगे तो रिटर्न्स काफ़ी डिसेंट दिखाई देंगे, जो कि लगभग चालीस परसेंट के आसपास निकल कर आते हैं। तो ये भी इसकी रिटर्न की फिलहाल प्रोफाइल आपको दिखाई दे रही है। साल भर का हलचल भी लगभग वही तीस परसेंट के आसपास के रिटर्न का दिखाई दे रहा है। हालांकि तीस परसेंट के रिटर्न आप बहुत कम भी नहीं कह सकते, ये भी नहीं कह सकते कि यार ख़राब है रिटर्न, नहीं, रिटर्न कहीं से भी कहीं तक ख़राब दिखाई नहीं दे रहे, रिटर्न अपने आप में ठीक ठाक दिखाई दे रहे हैं। एक एवरेज रिटर्न तो हम इसे कह ही सकते हैं, ठीक है। लेकिन बात ये निकल कर आती है कि आगे की स्थिति क्या बनेगी, आगे चीज़ें किस तरीके की रहेंगी। सबसे पहले मैं आपके सामने रख रहा हूँ एक ये report, Infosys Q two result F Y twenty four twenty five date time dividend announce in quarterly earning full schedule. यहाँ अगर आप देखोगे तो आपको दिखाई दे रहा है कि इन्फोसिस के जो क्यू टू के नंबर हैं आखिरकार वो कब आएंगे, किस समय आएंगे, इस रिपोर्ट में लिखा गया है पूरा शेड्यूल। देख लेते हैं पहले, उसके बाद हम बाकी की और भी चीज़ें जो हैं डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल डेट ही इम्पोर्टेंट है, टाइम का तो हमें मालूम है, शाम को चार से साढ़े चार बजे के आसपास इन्फोसिस के नंबर आते हैं, लेकिन इम्पोर्टेंट है दे, आ, डेट डेट। तो बेसिकली अगर देखा जाए यहाँ पर रिजल्ट की डेट तो आपके सामने है थर्टीन्थ, सॉरी यहाँ पर क्या लिखा है ये, हाँ तेरह अगस्त को इन्होंने फाइलिंग करी है एक्सचेंज पर, और इन्होंने बताया है कि नंबर जो है वो कब आएंगे।
देख लेते हैं कि नंबर्स की जो बातें हैं यहाँ पर क्या है। तो डेट आपके सामने आ चुकी है बेसिकली, थोड़ा सा मैं नीचे कर देता हूँ। हम यहाँ पर देखो, ये है according to the an exchange filing of by the company, the board of directors will meet on Thursday October 17 to consider approval uh, and approve financial result of the company for the second quarter. तो यहाँ पर अगर आप देखो तो कंपनी के क्वार्टर के रिजल्ट किस दिन आएंगे ये आप यहाँ पर देख चुके हैं। 17 ऑफ अक्टूबर आपको ये डेट देखने को मिल रही है। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि टाइमिंग के बारे में तो मुझे और आप लोगों को सबको पहले से ही मालूम है कि इसका जो टाइम रहता है वो शाम को साढ़े चार बजे के आसपास रहता है। मार्केट के क्लोजिंग के बाद ही नंबर आते हैं बेसिकली, और फिर चाहे एक आध घंटा आगे पीछे हो जाए लेकिन नंबर क्लोजिंग के बाद ही आएंगे। ये लगभग लगभग आप ये मान के चलिए पक्की बात ही आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो बेसिक मैंने ये तो आपको बता दिया कि नंबर कब आएंगे, लेकिन अभी एक इम्पोर्टेंट बात और बचती है कि नंबर कैसे आएंगे। कब आने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कैसे आएंगे, क्योंकि होता क्या है ना, नंबर चाहे एक आध दो दिन आगे आए या पीछे आए, इस बात से इन्वेस्टर्स को कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन नंबर अच्छे आ रहे हैं या ख़राब आ रहे हैं, इस बात से इन्वेस्टर्स को श्योरली बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। अगर नंबर अच्छे आ गए तो बहुत अच्छी बात है, ख़राब आए तो दिक्कत में आ सकते हैं इन्वेस्टर, तो ये बात ध्यान में रखने वाली हो जाती है। एक रिपोर्ट मैंने आपके सामने रखी है, यहाँ अगर आप देखो तो एक दो दिन पहले शॉर्ट टर्म बेसिस पर कुछ टारगेट वगैरह की बातें करी गई थी, इन्फोसिस भी उसमें शामिल था। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो टारगेट की बात अगर जो इन्फोसिस के बारे में करी गई थी वो अगर हम देखें तो क्या निकल कर आते हैं। तो वन सेकेंड, आप यहाँ पर देखो, थोड़ा सा नीचे करता हूँ मैं, और भी शेयर है वैसे, लेकिन मैं इन्फोसिस के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो यहाँ देखो उन्नीस सौ पचपन रुपये, हालांकि उन्नीस चवालीस तो चल ही रहा है, सिर्फ ग्यारह रुपये ऊपर के टारगेट यहाँ पर दिए गए हैं। हालांकि देखो यहाँ पर इन्होंने बेसिकली ये दिखाना चाहा है कि स्टॉक मजबूत ही है, ऐसा कोई कोई खास समस्या वाली बात दिखाई नहीं दे रही, लेकिन लेकिन आपको मालूम रहना चाहिए कि ये सब चीज़ें अपने आप में ठीक है। इन्फोसिस में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ और आपको देखने को मिली है, वो आपको नहीं अभी समझ में आ रही होगी। आप ना एक काम करना, मैं आपको खुद ही बता देता हूँ तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। अब मोबाइल पे तो मैं चार्ट पैटर्न आपको समझा सकता नहीं, लेकिन ना आप जाना आ, चार्ट पर, लैपटॉप पर जाना, ठीक है, और वीकली चार्ट डालना इन्फोसिस का। इन्फोसिस का अगर आप वीकली चार्ट देखोगे तो 2022 से अभी तक का जो चार्ट निकल कर आएगा ना, वो आपको पता है किस तरीके का दिखाई देगा। अगर आप देखने की कोशिश करोगे सही से तो आपको इस तरीके का चार्ट दिखाई देगा। ये होंगे शोल्डर्स एंड ये होगा हेड, हेड शोल्डर शोल्डर, और ये है उल्टा इनवर्स। तो ये पैटर्न बना हुआ है यहाँ पर, कौन सा पैटर्न बना हुआ है दोस्तों? Inverse head and shoulders, inverse head and shoulder, ठीक है। अब आप अगर आ, पता हो तो अच्छी बात है कि इनवर्स हेड एंड शोल्डर्स एक जो पैटर्न बनता है वो बुलिश चार्ट पर बनता है, मतलब उसमें जिस चार्ट पर ये पैटर्न बन जाए तो उसमें चांसेस होते हैं कि एक तेजी जैसे हो सकती है, ठीक है। लेकिन अगर लेकिन अगर आप देखोगे इनकेस कि अगर उल्टा चार्ट बने इसका मतलब हेड एंड शोल्डर, तो उसमें गिरावट के चांस होते हैं। अगर आपको ना समझ में आए मैं क्या कह रहा हूँ तो आप एक बार गूगल भी करके देखना। तो chart pattern pattern type wise अगर हम देखें, मतलब चार्ट के हिसाब से देखें तो यहाँ पर एक बढ़िया वाली तेजी आपको देखने को मिल रही है। और एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि अभी इसने रिसेंटली अपना एक हाई ब्रेक किया था जो कि निकल कर आ रहा था उन्नीस सौ तिरपन रुपए के आसपास का, जो लगभग दो ढाई साल के आसपास का ब्रेकआउट था। दो ढाई साल का ब्रेकआउट जो इसने किया, ये भी अपने आप में बड़ी बात निकल कर आती है। तो ओवरऑल आप ये कह सकते हैं कि सिचुएशन तो यहाँ पर अच्छी ही दिखाई दे रही है, चाहे आप फंडामेंटली देखिए या फिर आप देखिए टेक्निकली। उम्मीद अच्छे की है, अच्छा हो सकता है, चांसेस ज़्यादा हैं, लेकिन क्वार्टर के जो नंबर होंगे, क्वार्टर टू के नंबर, उन पर चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा डिपेंड करेंगी। अगर जैसे कि पिछली बार क्वार्टर वन में सभी जितने भी आईटी कंपनी है, दिग्गज आईटी कंपनी, सबसे अच्छे नंबर जो है इसी ने पोस्ट करे थे। अगर इसने आ, मतलब आगे ऐसे ही नंबर पोस्ट करे तो चांसेस यहाँ से और बड़ी तेजी के भी हो सकते हैं और बढ़िया रिटर्न भी आ सकते हैं, चांसेस तो हैं इस बात के, ठीक है। तो चलो दोस्तों आज की इस नंबर बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, जाते जाते बेल आइकन भी दबाना, जिससे कि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। एंड दोस्तों ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन इन्फॉर्मेशन पर्पज से है, तो इसे किसी भी तरीके की बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन के तौर पर बिल्कुल भी ना देखें। Thank you.